नमो नमः, एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Sanskrit point पर। आज हम बात करेंगे M.A 3rd semester के exam paper की। देखिए, sanskrit विषय का है और पेपर का नाम है sanskrit व्याकरण निबंध एवं अनुवाद। पेपर कोड है जी थ्री ज़ीरो एट टू। जो मार्क्स हैं वे है पचास नंबर और टाइम दिया गया है आपको तीन घंटे का। चलिए ध्यान देते हैं किस तरह का प्रश्न पत्र आया था लास्ट ईयर। सभी खंडों से निर्देश अनुसार प्रश्न हल कीजिए। सबसे पहले हम ध्यान देते हैं खंड क पर। देखिए खंड क क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किन्हीं पांच रेखांकित पदों में सूत्र उल्लेख पूर्वक विभक्ति प्रतिपादित कीजिए। क्या कहा गया है कि जो रेखांकित पद है उसमें पहले आपको सूत्र उल्लेख करना है और फिर उसमें कौन सी विभक्ति है ये बताना है। जैसे कि आप, आपको कितने प्रश्न दिए गए हैं देखते हैं। प्रश्न है आठ प्रश्न है टोटल यहाँ पर और आपको सिर्फ पांच करने हैं। इनमें से हरिम भजती कर सकते हैं आप, गर्गान शतम दडियति कर सकते हैं, जो रेखांकित पद है ये है। इसकी आपको पहले सूत्र उल्लेख करेंगे और उसके बाद विभक्ति बताएंगे कि इसमें विभक्ति कौन सी है। ऐसे ही आगे के प्रश्न ध्यान दीजिए किस तरह के प्रश्न हैं। देखिए, पैसाम ओदनम भुक्ते, रामेण बाणेन हतो वाली, हरिये रोशते भक्ति, या फिर आप ये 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 आगे जितने भी प्रश्न हैं आप इन आठ में से केवल पांच करेंगे, जो कि प्रत्येक कितने नंबर का है, एक नंबर का है। प्रत्येक पर एक नंबर मिलेगा, एक, और फिर आपको कुल, कुल पांच करने हैं तो पांच नंबर हो जाएंगे आपके। चलिए अगले प्रश्न पर ध्यान देते हैं। निम्नलिखित में से किन्हीं पांच में सूत्र उल्लेख पूर्वक लौकिक विग्रह तथा समास का नाम लिखिए। यानी कि पहले आपको सूत्र उल्लेख करना होगा, सूत्र कौन सा है उसका नाम लिखना होगा और फिर आपको लौकिक विग्रह और समास का नाम बताना होगा और इस पर आपको सिर्फ एक नंबर मिलेगा। जो प्रश्न है आपके वो कितने हैं, आठ हैं और आठ में से आपको केवल पांच करनी है, प्रत्येक एक नंबर का है। आप वाग्धराविव कर सकते हैं, उपकृष्णम कर सकते हैं, अतिहिमम कर सकते हैं, ससखी कर सकते हैं। आगे क्या क्या है, हरित्रातः, या फिर आप इन सब में से कोई सा भी कर सकते हैं जो भी आपको सही लगे। केवल आपको पांच करनी है और पांच ही कीजिएगा। चलिए आगे ध्यान देते हैं। स प्रश्न क्या कह रहा है, स प्रश्न है इसमें है निम्नलिखित में से किन्हीं पांच प्रयोगों में सूत्र उल्लेख पूर्वक प्रकृति और प्रत्यय बताने हैं आपको। याद रखिए हर प्रश्न कह रहा है कि सूत्र का उल्लेख करना है आपको। जैसे कि आप ये कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, ये कर सकते हैं। पहले प्रश्न देख लेते हैं कितने हैं टोटल। स में आठ, हर एक में आपसे आठ आपको दिए गए हैं और आपको जो चुनने हैं वो सिर्फ पांच करनी है टोटल। और प्रत्येक प्रश्न, हर प्रश्न में अभी तक सिर्फ एक एक नंबर का प्रश्न है। आप आश्वपतम कर सकते हैं, आदित्य कर सकते हैं, बाहिक कर सकते हैं, उत्साह कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त और नीचे भी दिए गए हैं। आप चाहे तो गर्गाह कर सकते हैं, दाक्षायण कर सकते हैं, नकुल कर सकते हैं, कौरव्य कर सकते हैं। खंड ख पर ध्यान देते हैं। खंड ख से क्या तात्पर्य है, खंड ख में जो प्रश्न दो है उसमें क्या है, निम्नलिखित में से किन्हीं पांच सूत्रों की स उदाहरण व्याख्या कीजिए। मतलब आपको सूत्र तो लिखना ही है, सूत्र को उदाहरण के साथ व्याख्या करनी होगी। जैसे सूत्र दिया गया है कर्तुरीप्सितमम कर्मम, पहले आप इसकी व्याख्या कीजिए और वो भी फिर आपको इसके साथ एक उदाहरण भी देना होगा। और ये भी प्रश्न कितने हैं, आपको पांच करने हैं और एक एक नंबर का है। मतलब आप चाहे तो ये कीजिए, ये कीजिए, अकथितम च साधकतम कर्णम, कुल कितने हैं प्रश्न ये देख लेते हैं। कुल प्रश्न इसमें भी आपको आठ प्रश्न दिए गए हैं। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप कहीं पर लिख लीजिए ताकि आपको याद रहे कि ये जो आपके पास सूत्र हैं इन सभी से प्रश्न आए हैं। अपदाने पंचमी, सर्वनाम सर्वनाम तृतीया च, यस्य च भावेन भावलक्षणम, स्पृह सह युक्ते अप्रधाने च, और ऊपर आपसे पूछे गए थे ये साधकतम कर्णम अकथितम च कर्तुदीप्सितमम कर्म। इनमें से केवल आपको पांच करने हैं, लेकिन आप तैयारी सभी की कीजिएगा और वहाँ पे पेपर में जब आप आपसे पूछा जाए तो सिर्फ उतने ही कीजिएगा जितने आपसे कहा गया है, ठीक है। निम्नलिखित में से किन्हीं पांच सूत्रों की स उदाहरण व्याख्या कीजिए। हमेशा याद रखिए जो भी आप सूत्र पढ़ते हैं उसका उदाहरण एक ज़रूर याद रखिए। यहाँ पे भी आपसे स उदाहरण मांगा गया है, आपको पांच करने हैं और प्रत्येक एक नंबर का है। टोटल कितने दिए गए हैं, इसमें भी आठ दिए गए हैं और आठ में से आपको केवल पांच करने हैं। आप इनमें से कोई भी पांच कर सकते हैं। फिर पूछा गया है आपसे निम्नलिखित में से किन्हीं पांच सूत्रों की सउदाहरण व्याख्या कीजिए। फिर से आपको सूत्र दिए गए हैं, यहाँ पे आपको केवल पांच करने हैं, प्रत्येक एक नंबर का है और उदाहरण के साथ लिखना है आपको, ठीक है। इस तरह के ये प्रश्न पूछे गए हैं आपसे, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे ध्यान देते हैं। आगे है निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए और निबंध जो है वो दस नंबर का है। आपके पास ऑप्शन कितने हैं, तीन और छः। छः आपको ऑप्शन दिए गए हैं और छः में से केवल किसी एक विषय पर आपको निबंध लिखना है। sanskrit भाषा महत्वम लिख दीजिए, sanskrit भाषा का महत्व, विद्या महिमा, महाकवि कालिदास पर लिख सकते हैं आप, या फिर या फिर आप लिख सकते हैं रामायणी कथा पर, वैदिक संस्कृति पर, या फिर मातृभूमि पर। आप इन छह में से किसी एक पर आपको निबंध लिखना होगा। आगे ध्यान देते हैं, प्रश्न ब क्या कह रहा है। प्रश्न ब से तात्पर्य है निम्नलिखित गद्यांश का sanskrit में अनुवाद कीजिए। ये पांच नंबर का है और आपके सामने गद्यांश है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आपको ऐसे ही किसी प्रकार का गद्यांश दे दिया जाएगा और आपको उसकी क्या करना होगा, उसका अनुवाद करना होगा। फिर प्रश्न से आता है। प्रश्न से निम्नलिखित गद्यांश का हिंदी में अनुवाद कीजिए। ये भी पांच नंबर का है। पिछली बार आपको हिंदी में दिया गया था, अब आपको sanskrit में दिया गया और आपको इसका इतना छोटा नहीं होगा, थोड़ा बड़ा होगा। ये ये रहा, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। इस तरह का आपको गद्यांश दिया जाएगा, आपको उसका हिंदी में अनुवाद करना होगा और ऊपर आपको उस जो ये गद्यांश है आपको इसका sanskrit में अनुवाद करना होगा। दोनों ही गद्यांश पाँच पाँच नंबर के हैं। देखिए पाँच नंबर यहाँ पर मिले आपको, फिर आपके पाँच नंबर यहाँ पर हो गए, ये हो गए आपके दस नंबर। फिर ये जो था ये प्रश्न था आपका कुल दस नंबर का, तो यहाँ पर हो जाते हैं आपके बीस नंबर कुल। और इस तरह यहाँ पर आपके पाँच नंबर जुड़ करके पच्चीस, पच्चीस के बाद यहाँ के पाँच नंबर हैं तो ये हो गए तीस, और फिर यहाँ पर पाँच नंबर है, ये हो गए हैं आपके पैंतीस, यहाँ पर हो गए आपके चालीस, और ये हुए आपके पैंतालीस, और ये हो गए हैं आपके पचास। कुल मिलाकर के पचास अंकों का प्रश्न पत्र है ये और आपको तीन घंटे का समय दिया गया है। उम्मीद करते हैं आपको ये प्रश्न पत्र अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आपको कोई भी समस्या हुई है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हमसे जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।